नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे जो हमारी कंट्रोलिंग एसेसरीज होती है, यानी जो हमारी electrical सप्लाई है तो उसको चालू बंद करने का काम जो डिवाइस के थ्रू किया जाता है उसको हम कंट्रोलिंग एसेसरीज कहते हैं। और जो हमारी कंट्रोलिंग एसेसरीज होती है उसके अंदर हमारी switch आती है। तो यहाँ पे इस वीडियो में जानेंगे जो हमारी types of swittch है, यानी switch के कितने प्रकार है जिसकी हेल्प से हम जो हमारी electrical सप्लाई उसको चालू बंद कर सकें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ये मेरी switch है इसको वन वे switch कहते हैं। जो ये हमारी वन वे switch होती है जिसके अंदर दो टर्मिनल रहते हैं, जो फेज़ होगा वो हमें नीचे देना होता है या ऊपर भी दे सकते हैं, मगर मोस्टली जो वायरिंग किया जाता है वहाँ पर हम फेज़ नीचे देते हैं और जहाँ से दूसरा जो वायर जाता है उसको हम ऑफ वायर या हाफ वायर कहते हैं जो हमारे लोड में जाता है। और इस तरह से इसको कंट्रोलिंग किया जाता है। ये मोस्टली डोमेस्टिक हमारा वायरिंग होता है जिसके जाने के हमारा पंखे है, ट्यूबलाइट है, बस उसके अंदर इसका यूज़ किया जाता है। और जो दूसरी हमारी switch है ये है टू वे switch. इसको टू वे switch बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर तीन टर्मिनल होते हैं। जो बीच वाला आप ये टर्मिनल देख सकते हैं वहाँ पे हमें फेज़ देना होता है और यहाँ से दूसरा एक वायर निकलेगा वो हमारा लोड में जाएगा। उसी तरह यहाँ से भी हम उसको लोड में दे सकते हैं, मगर ये switch में हम एक ही टाइम पे एक ही सप्लाई को चालू कर सकते हैं। यानी switch को हम इस तरह से नीचे रखेंगे तो यही हम अगर यहाँ पे हमें बल्ब का कनेक्शन किया होगा यहाँ से तो वही चालू होगा बल्ब, और जिसी तरह ऊपर करेंगे तो ऊपर का जो बल्ब हमें कनेक्शन किया है वही चालू रहेगा। यानी एक समय में हम एक ही सप्लाई को चालू कर रख सकते हैं। और जो इसका यूज़ होता है, जो आपने देखा होगा दादर वायरिंग है, हमारी गोडाउन वायरिंग है, उसके अंदर इसका मैक्सिमम यूज़ किया जाता है। इसके बाद हम देखेंगे ये जो हमारी switch है इसको इंटरमीडिएट switch कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे आप जैसे इसके अंदर छः टर्मिनल रहते हैं और उसको हम दो पोजीशन में इसको यूज़ कर सकते हैं। जो अगर ये मान लीजिए हमारी ये पहली पोजीशन है तो इसके अंदर जो इसके टर्मिनल है वो स्ट्रेट क्रॉस में इसका कनेक्शन होता है और जो दूसरी पोजीशन में उसका स्ट्रेट कनेक्शन होता है। यानी मान लीजिए जो हमारी ये दोनों टू वे switch है उसको हम साथ में इस तरह से रखेंगे तो ये हमारी इंटरमीडिएट switch बन जाती है। और जो हमारी इंटरमीडिएट जो switch होती है उस उसका जो यूज़ होता है वो एक लैम्प को तीन जगह से कंट्रोलिंग करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इस पर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया, अगर आपको वीडियो देखना है तो मैं आपको एंड स्क्रीन में दे दूंगा या फिर आप मेरी चैनल पर विजिट करके भी इसको। इसके बाद ये जो switch है इसको पुश बटन switch कहते हैं या फिर आपको बेल पुश switch भी कहा जाता है। तो इसके अंदर दो टर्मिनल रहते हैं और ये देखिए ये कैसे काम करता है। जिस इसको हम जब प्रेस करेंगे तभी ये वर्क करेगा, यानी हम हम यहाँ पे फेस देंगे और यहाँ से लोड में जाएगा। तो जब इसको मैं प्रेस करता हूँ इस तरह से तभी ये ऑन स्थिति में होती है, यानी हमारा सप्लाई यहाँ से फिर यहाँ पे जाएगा। और जैसे मैं अपना जो प्रेशर या हाथ का हट, हटा लेता हूँ तो ये फिर से अपनी जो मूल स्थिति है वहाँ पे आ जाएगा, जिसकी वजह से ये ऑफ हो जाएगा। यानी हमारा फेस जैसे इसको प्रेस करेंगे सप्लाई यहाँ से फिर जाए यहाँ पे जाएगा, एनसी हो जाएगा। और जिस तरह से मैं अपना हाथ निकालूंगा तो एन हो जाएगा, नॉर्मली ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारी बेल पुश switch किसको कहा जाता है और इसका यूज़ बेल या बजर में यूज़ किया जाता है।
इसके बाद आप देखेंगे ये डोर switch है और जो डोर switch का जो ऑपरेटिंग होता है, जो हमारी पुश बटन यानी जो हमारी बेल पुश switch है उसके काफ़ी उल्टा होता है। यानी जो डोर switch को हम दबा के रखेंगे तो वो ऑफ स्थिति में रहेगा और जैसे ही हम दबा जो हम उसका दबान को हटा लेंगे तो वो ऑन स्थिति में आ जाएगा, यानी switch ऑन हो जाएगी। और जो हमारी ये डोर switch होती है मोस्टली आपने देखा कार या रेफ्रिजरेटर है उसके दरवाजे पे इसका यूज़ किया जाता है।
और ये जो हमारी switch है इसको पुल switch कहा जाता है, जिसकी रचना काफ़ी विशेष प्रकार की होती है। उसका ऑपरेटिंग हम डोरी के साथ करते हैं, यानी डोरी को एक हम खींचते हैं तो वो जो उतना switch लगी होती है वो अपनी पोजीशन बदलती रहती है। यानी डोरी को एक बार खींचेंगे तो वो हमारा ये switch ऑन होगी, दूसरी बार खींचेंगे तो switch ऑफ हो जाती है। ये आपने देखा हो जो हमारे टेबल फैन या एसी है उसमें इस तरह की पुल switch का यूज़ किया जाता है।
इसके बाद हम देखेंगे ये जो switch हमारी है इसको टॉगल switch कहा जाता है। जो जो टॉगल switch होती है वो लंबचौरस या गोल शेप की होती है और उसका जो बेस होता है ये सरफेस के अंदर इसका जो बेस होता है और जो यहाँ पे बाहर देख सकते हो उसका ये नॉब दिया जाता है। और जो ये हमारी टॉगल switch होती है वो electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स जो इंस्ट्रूमेंट है उसमें ज़्यादातर यूज़ होती है। पैनल में भी इसका यूज़ किया जाता है। यहाँ पे देख सकते हो ये मेरे पास सर्किट है, तो ये हमारी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जिसके अंदर ये टॉगल switch का यूज़ किया जाता है।
इसके बाद देखें ये रोटरी switch है और रोटरी switch में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बीच में रोटेटिंग नॉब लगा रहता है और जो इसके अंदर की रचना जो होती है इसके अंदर के जो टर्मिनल होते हैं उसके कांटेक्ट के, के लिए ये पट्टी अंदर से कनेक्ट की जाती है और जो ज़्यादा पोल की रहती है। और ये आप बाहर की सपाटी पे देख सकते हो इस पर टैपिंग निकाल के रखा गया ये टर्मिनल्स के हिसाब से, जहाँ पे हम कनेक्शन कर सकते हैं। तो और ये जो हमारी switch है रोटरी से उसका आपने देखा होगा सिलेक्टर switch की तरह यूज़ किया जाता है। पंखे, कूलर, स्टेबिलाईजर जो और बैटरी एलिमेंटर होते हैं, वोल्टेज सिलेक्टर switch या करंट सिलेक्टर सिलेक्शन switch की तरह भी इसका यूज़ किया जाता है। और ये जो switch है इसको पेंडेंट switch कहा जाता है, या आप इसको हैंगिंग switch भी कह सकते हैं। और ये switch की जो रचना होती है आपने देखा होगा, यहाँ पे देख सकते हो इमेजेस में, इसका जो टर्मिनल होता है वो पूरा कवर से ढका हुआ रहता है, यानी हम उसको टर्मिनल को देख नहीं सकते, पूरा उसका ढक के रखते हैं। और ये switch आपने देखा होगा ज़्यादा जो हॉस्पिटल में होती है वहाँ पर ये पेंडेंट switch का यूज़ किया जाता है। और ये जो हमारी switch है इसको मेन switch कहा जाता है। ये आपने अपने घर में ज़्यादातर डोमेस्टिक वायरिंग में इसको देखा होगा, जो बैकेलाइट या पीवीसी में बनाई जाती है। इसको डबल पोल मेन switch की तरह भी कहा जाता है। इसकी कैपेसिटी 16 एम्पियर से लेकर बत्तीस एम्पियर तक की होती है। और ये जो हमारी switch है इसको आइसोलेटर कहा जाता है और जो लुक्स में एमसीबी जैसे ही होती है और जो उसका काम होता है वो भी एमसीबी जैसे ही काम करती है। यानी जो हमारा सप्लाई होता है उसको मेन सप्लाई को चालू बंद करने के लिए हम आइसोलेटर का यूज़ करते हैं। जो उसकी जो रेटिंग होती है वो बत्तीस एम्पियर, चालीस एम्पियर, सिक्सटी थ्री एम्पियर या हंड्रेड एम्पियर की रेटिंग में हमारा आइसोलेटर आता है। और ये जो हमारी switch है इसको आईसीडीपी कहा जाता है, iron clay double pole switch. तो इसके अंदर आप देखेंगे इसकी बनावट तो इस तरह की हमारी आईसीडीपी होती है। इसके अंदर ये आप देख सकते हो दो कॉन्टैक्ट होते हैं जो उसको मूविंग कॉन्टैक्ट कहते हैं। ये देख सकते हैं ये हमारे मूविंग कॉन्टैक्ट है और यहाँ पे जो ये वाले कॉन्टैक्ट है ये फिक्स कॉन्टैक्ट होते हैं और ये दो फ्यूज़ लगे रहते हैं इस तरह के, जो पोर्सलिन से बने रहते हैं, किटकेट फ्यूज़ टाइप के होते हैं। और ये इसका हैंडल होता है, यहाँ पे स्प्रिंग लगी रहती है और एक यहाँ पे यहाँ पे ये देख सकते हैं यहाँ पे न्यूट्रल या अर्थिंग लिंक के लिए भी यहाँ पे एक स्क्रू दिया जाता है यहाँ पे इस तरह से। तो ये वर्क कैसे करता है, जैसे ये हमारे मूविंग कॉन्टैक्ट है, हम हैंडल को इस तरह से ऊपर करेंगे तो ये हमारी switch ऑन कंडीशन में हो जाएगी और जैसे ही हैंडल को नीचे करेंगे तो ये अभी ऑफ कंडीशन में हो जाएगी, ऑफ पोजीशन में, यानी ये हमारे फिक्स कॉन्टैक्ट से इसका कॉन्टैक्ट निकल जाएगा इस तरह से। ये ऑन कंडीशन है और ये ऑफ कंडीशन है। तो ये इस तरह से काम करते हैं। इसका हम हमारे जो डोमेस्टिक में भी इसका हम यूज़ कर सकते हैं, वो डिपेंड करके इसके कितनी रेटिंग पे हम यूज़ करते हैं, सोलह एम्पियर बत्तीस एम्पियर, ठीक है।
तो ये जो हमारी switch है ये आई सी डी पी है, iron clay triple pole switch, जिसका भी ऑपरेटिंग सेम ही जो जैसे मैंने आपको आई सी डी पी के बारे में बताया इसी तरह इसका भी ऑपरेटिंग होता है। तो अभी मैं इसकी इंटरनल भी आपको बताता हूँ किस तरह से इसके अंदर जो होता है। तो इसके अंदर भी ये देखिए, आपको मैं खोल के बता देता हूँ इस तरह से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे भी सेम ही जो इसकी रचना है वो आई सी डी पी की तरह ही होती है। तो यहाँ पे आप देखिए इसका ये हैंडल है, यह ये यहाँ पे मूविंग कॉन्टैक्ट देख सकते हैं, ये वाले इस तरह से ये आप मूविंग कॉन्टैक्ट देख सकते हैं, ये इसके फिक्स कॉन्टैक्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं ये फिक्स कॉन्टैक्ट और ये तीन फ्यूज़ यहाँ पे लगे हैं। तो अभी जो हैंडल है वो नीचे ऑफ पोजीशन में, यानी जब हैंडल को मैं इस तरह से ऊपर करता हूँ तो ये ऑन पोजीशन हो जाएगा, यानी अभी हमारा ये I C T I C T P जो है वो ऑन हो चुका है। और जिसे इसको ऑफ करना है तो इसको नीचे करना पड़ेगा इस तरह से, इस तरह। तो इस तरह से इसका वर्किंग रहता है। और यहाँ पे देख सकते हो ये न्यूट्रल लिंक दिया जाता है, अगर न्यूट्रल या अर्थिंग के लिए अर्थिंग वायर आपको कनेक्शन करना तो यहाँ से भी इसको लगा के साथ में कनेक्शन कर सकते हैं। तो ये सिक्सटी थ्री एम्पियर की रेटिंग है और इंडस्ट्रियल वायरिंग में इसका मैक्सिमम यूज़ किया जाता है।